राजस्थान की सीम अशोग गहलोत और सचिन पालट के बीट जगडा ना सुलजने की सिती में खुद कॉंग्रे सद्यक्ष मल्लेका जुन खरगे इस जगडे को सुलजाने की कोशिश करेंगे अशोग गहलोत आज दो दिन के दोरे पर दिल्ली आ रहे हैं देखना दिल्चस्थ होगा कि सोमवार को दोनों निताओं से मिलने के बाद क्या कोई समझोता होगा या फिर कॉंग्रे सध्यक्ष अपनी तरफ से कोई फैसला लेंगे माना जा रहा है कि इस बैठक के बाद खरगे अंतिम निर्ने करेंगे कॉंग्रेस सूत्रों के मताबिक पार्टी नेतर तो जगडे को सुलजाने की हर संभव कोशिश करेगा रश्टचारों पेपर लीक मामले में सचिन पाइलट सीम गहलोत पर हमलावर हैं वो लगातार इन मामलों की जाच की मांग कर रहे हैं लेकिन सीम गहलोत ने अपने बयानों से ये इशारा कर दिया है कि वो पाइलट की मांग नहीं मान रहे पारलट ने इसी महीने पांच दिवस के पधियात्रा भी निकाली थी और अप्रेल में एक दिन का अंशन किया था अंशन और पधियात्रा का कोई असर ना होने के बाद दोनों के बीच एक बार फिर जुबानी जंक तेज हो गई है चुनावी साल में कॉंग्रिस को डर है कि अंदरूनी फूट से कहीं चुनाव में उनका नुकसान न हो जाए